नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के उनसठ लाख कार्डधारियों को फिर से बटेगा सोना सोबरन, धोती, साड़ी व लुंगी। सोना सोबरन योजना के तहत राज्य के अंठावन पॉइंट नौ नौ लाख राशन कार्डधारियों के बीच एक पॉइंट दो आठ करोड़ धोती, साड़ी व लुंगी का वितरण किया जाएगा। इसको लेकर सरकार की ओर से चौंसठ लाख साड़ी, अड़तीस पॉइंट चार जीरो लाख धोती व पच्चीस पॉइंट छः जीरो लाख लुंगी की खरीद की प्रक्रिया पूरी कर ली गई है। बता दें, राज्य के पंद्रह जिलों में धोती, साड़ी व लुंगी का वितरण भी शुरू हो चुका है। फिलहाल सोलह प्रतिशत लाभुकों ने दूसरी बार इस योजना का लाभ लिया है। अभी बोकारो, पूर्वी सिंहभूम, गढ़वा, गुमला, हजारीबाग, पलामू, रामगढ़ व पश्चिमी सिंहभूम में वितरण का काम शुरू नहीं हो पाया है। सोना सोबरन योजना के तहत गुलाबी व पीला कार्डधारियों के बीच साल में दो बार दस दस रुपये में साड़ी, धोती व लुंगी का वितरण किया जाना है। गढ़वा में सिंगल यूज प्लास्टिक के कारोबारी पर कार्रवाई। सिंगल यूज प्लास्टिक बंद है, इसके बावजूद चोरी छुपे इसका उपयोग हो रहा है। इसी के तहत गढ़वा नगर परिषद की पूरी टीम ने कार्यपालक पदाधिकारी संजय कुमार के नेतृत्व में पुरानी बाजार तथा संघत मोहल्ला स्थित दो अलग अलग गोदाम पर सघन छापेमारी की। वहां पुरानी बाजार स्थित घनश्याम प्रसाद कश्यप के गोदाम से लगभग दस क्विंटल से अधिक पॉलीथीन भंडार बरामद हुआ है। वहीं संघन मोहल्ला स्थित राजू अग्रवाल के गोदाम में छापेमारी करने से सिंगल यूज प्लास्टिक का भंडारण नहीं मिल सका। संभावना व्यक्त किया गया है कि इस गोदाम से छापेमारी के पूर्व ही सिंगल यूज प्लास्टिक को कहीं अन्यत्र हटा दिया गया हो। लातेहार जिला क्रिकेट संघ के नए अध्यक्ष पंकज कुमार सिन्हा। लातेहार जिला क्रिकेट संघ का सत्र 2022-26 के लिए पदाधिकारियों को चुनाव जिला खेल स्टेडियम स्थित एलडीसीए कार्यालय में किया गया। चुनाव पदाधिकारी सह अधिवक्ता प्रदीप कुमार उपाध्याय के पर्यवेक्षण में चुनाव कार्य संपन्न किया गया। चुनाव में पंकज कुमार सिंह अध्यक्ष, सचिव अमलेश कुमार सिंह, वरीय उपाध्यक्ष चंद्रप्रकाश सिंह, उपाध्यक्ष अनिल सिंह, सुरेंद्र प्रसाद व विष्णुदेव प्रसाद गुप्ता, सतीश कुमार द्विवेदी, कोषाध्यक्ष सनी सचिव जावेद अख्तर व प्रकाश कुमार निर्विरोध निर्वाचित किए गए। सभी पदाधिकारियों को चुनाव अधिकारी श्री उपाध्याय ने प्रमाण पत्र सौंपा। संघ के अध्यक्ष पंकज कुमार सिन्हा ने कहा है कि लातेहार में क्रिकेट की असीम संभावनाएं हैं। Jharkhand में भीषण सड़क हादसा, सत्ताईस लोग घायल, दो की हालात गंभीर। लोहरदगा जिले के कुड्डू चंदवा मुख्य पथ पर कुंदो मोड़ के समीप शनिवार दोपहर एक बजे यात्री बस तथा मालवाहक वाहन के बीच आमने सामने की टक्कर में सत्ताईस लोग घायल हो गए। गंभीर रूप से घायल दो को बेहतर इलाज के लिए रांची रिम्स रेफर कर दिया गया। अन्य घायलों के कुड्डू सीएचसी पहुंचने के बाद सीएचसी में इलाज को लेकर परेशानी होने लगी। चिकित्सक व कर्मी कम पड़ गए। किसी प्रकार घायलों का इलाज निजी क्लिनिक में काम करने वाले स्वास्थ्य कर्मियों ने किया। घटना के बाद नेशनल हाईवे पचहत्तर लगभग एक घंटे तक जाम हो गया।
पहली सोमवारी को बाबा धाम में श्रद्धालुओं की बढ़ेगी भीड़। श्रावणी माह की पहली सोमवारी को कंवरियों को उमड़ेगी भीड़। बता दें, इसमें अधिकांश श्रद्धालु बांका, मुंगेर और सुल्तानगंज सहित अन्य जिले से आएंगे। इसलिए आने वाली कंवरियों को सुगम तरीके से जलार्पण की सुविधा उपलब्ध कराने की सभी तैयारी जिला प्रशासन ने पूरी कर ली है। कांवरियों की सुविधा और सुरक्षा को लेकर डीसी मंजूनाथ भजंत्री ने दंडाधिकारियों को कई निर्देश भी दिए हैं। डीसी ने सभी दंडाधिकारियों से कहा है कि सावन महीने में सप्ताह में तीन दिन रविवार, सोमवार एवं मंगलवार अत्यधिक संख्या में श्रद्धालु बाबा नगरी आते हैं। इसको लेकर सभी चिन्हित स्थानों पर दंडाधिकारियों की प्रतिनियुक्ति की गई है, जिसमें दुमा, खिजुरिया मोड़, हिंदी विद्यापीठ, शिवगंगा बाबा मंदिर के पूरे परिसर, बाबा मंदिर, संस्कार मंडप, Q complex, Nehru park, Jalsar, BEd college, Barmasiya. Kodarma में नाव पलटने से नौ लोग डूबे, एक सुरक्षित निकला। कोडरमा जिले के मरकच्चो प्रखंड मुख्यालय स्थित पंचखेरो जलाशय में नौका डूब जाने से नौ लोगों में आठ लोग डूब गए, एक शख्स तैरकर सुरक्षित बाहर निकला। ये सभी गिरिडीह जिले से यहां घूमने आए थे। घटना रविवार सुबह लगभग दस बजे की है। डूबने वालों में शिवम सिंह सत्रह वर्षीय, पलक कुमारी चौदह वर्ष, दोनों के पिता प्रदीप सिंह, सीताराम यादव चालीस वर्षीय व उनके तीन बच्चे सेजल कुमारी, हर्ष कुमार व बउआ तथा राहुल कुमार व अमित पिता प्रफुल्ल सिंह के नाम से शामिल हैं। बता दें, एनडीआरएफ की टीम घटनास्थल के लिए रवाना हो गई। राहत बचाव कार्य जारी है। इधर केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री सह कोडरमा सांसद अन्नपूर्णा देवी ने हादसे को लेकर डीसी से बात कर राहत बचाव कार्य तेजी से चलाने को कहा है। Jharkhand में तैंतीस हजार लोगों ने ली बूस्टर डोज। कोरोना टीकाकरण के तहत 18 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को बूस्टर डोज मुफ्त लगने के बाद Jharkhand में टीकाकरण में तेजी आई है। राज्य में महज दो दिनों 15 और 16 जुलाई में तैंतीस हज़ार चार सौ बीस लोगों ने कोरोना टीका का बूस्टर डोज लगवाया। इसमें छब्बीस हज़ार छियालीस नागरिक उस आयु वर्ग के हैं जिन्हें अभी तक बूस्टर डोज निजी अस्पतालों में ही निर्धारित राशि के भुगतान पर लगाई जा रही थी। सबसे बड़ी बात यह है कि उन जिलों में भी 18 से उनसठ वर्ष के नागरिकों को बूस्टर डोज का टीका लगना शुरू हो गया है, जहां अभी तक इस आयु वर्ग के नागरिकों को बूस्टर डोज का टीका लगना शुरू नहीं हुआ था। सरकार गिराने का कांग्रेस का पुराना इतिहास, बाबूलाल मरांडी। Jharkhand भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने ट्वीट पर कांग्रेस पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि सरकार गिराने और अस्थिर करने की साजिश का कांग्रेस का पुराना इतिहास रहा है। कांग्रेस और तीस्ता सीतलवाड़ के षड्यंत्रों के रोज खुलासे हो रहे हैं। कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी के राजनीतिक सलाहकार रहे दिवंगत अहमद पटेल ने सारी राजनीतिक मर्यादाओं को लांघते हुए नरेंद्र मोदी के खिलाफ षड्यंत्र रचा।
अब इनकी साजिशों और देश विरोधी षड्यंत्रों की पोल खुल रही है तो वो देश में डर का माहौल है। एजेंसियों का दुरुपयोग जैसे नैरेटिव गढ़ने की कोशिश में जुटे हैं, वो अपने गंदे इरादों में कभी सफल नहीं होंगे। ये नया भारत है, एक जागरूक भारत है, अब इसके बहकावे में कभी नहीं आएंगे। Jharkhand में डिजिटल एंड स्किल यूनिवर्सिटी खुलेगी। Jharkhand में डिजिटल साक्षरता तथा कौशल विकास को बढ़ावा देने के लिए Kaushal Vidya entrepreneurship digital and skill university की स्थापना की जाएगी। 29 जुलाई से शुरू हो रहे Jharkhand विधानसभा के मानसून सत्र में इसे लेकर विधेयक लाया जाएगा। इस सत्र के दौरान लगभग आधा दर्जन विधेयकों को लाने की तैयारी है, जिनमें निजी विश्वविद्यालय के रूप में अजीम प्रेमजी विश्वविद्यालय विधेयक के अलावा कुछ संशोधन विधेयक भी शामिल हैं। सहायक अभियंता अभ्यर्थियों ने जेपीएससी को लताड़ा। Jharkhand में सहायक अभियंताओं की नियुक्ति प्रक्रिया सात वर्ष में भी पूरी नहीं हो पाई है। पहले परीक्षा से संबंधित मामले न्यायालय में जाने के कारण नियुक्ति नहीं हो पाई, तो अब न्यायालय से हरी झंडी मिलने के बाद Jharkhand लोक सेवा आयोग में अध्यक्ष नहीं होने से नियुक्ति प्रक्रिया पूरी नहीं हो पा रही है। बता दें, इसे लेकर अभ्यर्थियों ने रविवार को इंटरनेट मीडिया ट्विटर पर अभियान चलाकर शीघ्र नियुक्ति प्रक्रिया पूरी करने की मांग Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस तथा मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से की। अभ्यर्थियों के अनुसार नियुक्ति प्रक्रिया चार बार उच्च न्यायालय तथा एक बार उच्चतम न्यायालय के समक्ष पहुंचने के बाद भी अभी तक अंतिम रूप में नहीं ले सकी है। धन्यवाद।